हेलो बच्चों, welcome to book hoppers. आज हम एनसीईआरटी क्लास फोर्थ इंग्लिश का चैप्टर alice in wonderland के क्वेश्चन आंसर करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं इसके न्यू वर्ड्स। इसमें न्यू वर्ड्स कौन से हमने पढ़े थे? वो थे स्कैम्पर। स्कैम्पर होता है भागना, हरीड होता है जल्दी, पॉप्ड होता है नीचे गिरना, डिसअपियर होता है गायब होना, विस्कर होते हैं मूछे। उसके बाद है रीडिंग is fun. जो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा है, while listening to the story what did Alice see? जब एलिस स्टोरी सुन रही थी तो उसने क्या देखा? तो एलिस जब स्टोरी सुन रही थी तो उसने क्या देखा? While listening to the story, story को सुनते हुए Alice saw a white rabbit running hurriedly. तो उसने देखा कि एक वाइट कलर का रैबिट तेज़ी से भागता हुआ जा रहा था। तो ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर है। Second, what was different about the rabbit that Alice saw? Alice ने जो रैबिट देखा था वो बाकी रैबिट से डिफरेंट कैसे था? The rabbit that Alice saw was different as it could talk and also wore a red waistcoat and carried a watch. तो एलिस ने जो रैबिट देखा था, एक तो वो बातें कर सकता था, दूसरा उसने रेड कलर का एक वेस्ट कोट पहना हुआ था और उसने एक वॉच भी कैरी कर रखी थी। तो इस तरीके से एलिस को ये रैबिट बाकी रैबिट से अलग लगा, डिफरेंट लगा। नेक्स्ट है, where did the rabbit go? Rabbit कहाँ गया? The rabbit went into the rabbit hole. तो जो रैबिट था वो एक रैबिट होल में चला गया। How did Alice reach Wonderland? जो एलिस थी वो वंडरलैंड कैसे पहुंच गई? Alice jumped into the rabbit hole following the rabbit and reach the Wonderland. Alice ने रैबिट का पीछा किया, रैबिट का पीछा करते हुए वह रैबिट होल में उसके पीछे कूद गई और इस तरीके से वो वंडरलैंड में पहुंच गई। What strange things did Alice see? Alice ने कौन सी स्ट्रेंज थिंग्स देखी? एलिस ने देखा a beautiful beds of bright flowers and cool fountains. तो जब वंडरलैंड में एलिस पहुंच गई थी तो वहाँ पर उसने बहुत ही प्यारे फ्लावर्स का एक बेड देखा और कूल फाउंटेन्स, ठंडे पानी के फव्वारे वहाँ से उसने डोरवे में से झांक कर देखे। नेक्स्ट है, describe in your own words the garden that Alice saw. Alice ने जो गार्डन देखा था उसको आपको अपने शब्दों में यहाँ पर डिस्क्राइब करना है। आप कैसे डिस्क्राइब करेंगे इसको? Alice saw the most beautiful garden from the doorway. तो डोरवे में से जो एलिस ने गार्डन देखा था वो बहुत ज़्यादा सुंदर था। It was filled with different colours of beautiful flowers. वो अलग-अलग कलर के फ्लावर्स से भरा हुआ था। There was also a cool fountain inside. और उसमें ठंडे पानी का फवारा भी था। Which sprinkled fresh and cool water, जिसमें से फ्रेश और कूल वाटर निकल रहा था। तो इस तरीके से आप इसको डिस्क्राइब कर सकते हैं।
नेक्स्ट है draw the garden of your dreams. आपको अपने सपनों का एक गार्डन यहाँ पे ड्रॉ करना है। अपनी इमेजिनेशन का यूज़ कीजिए और यहाँ पर एक अच्छा सा गार्डन आप ड्रॉ कर दीजिए। नेक्स्ट है tick the correct answer. First है the rabbit had white eyes, big eyes, pink eyes. Rabbit की आंखें कैसी थी? तो रैबिट हैड पिंक आइज। तो सही आंसर है pink eyes. Who was burning with curiosity? उत्सुकता किसको हो रही थी? एलिस को, रैबिट को या फिर चिल्ड्रन को? तो जो उत्सुकता थी, क्यूरियोसिटी थी, वो हो रही थी एलिस को। तो राइट आंसर इसका है एलिस। नेक्स्ट है who fell down and down and down. नीचे कौन गिरता चला गया? Alice, a mouse, the rabbit. तो कौन था जो नीचे जा रहा था? वो था रैबिट। रैबिट अपने रैबिट होल में बहुत नीचे और नीचे जाता चला गया। नेक्स्ट है who said oh my ears and whiskers how late it's getting. ये लाइन किसने कही थी? Oh my ears and whiskers, अब मैं कितना लेट हो रहा हूँ, ये किसने कहा था? ये कहा था रैबिट ने। The garden Alice saw was, जो गार्डन एलिस ने देखा था वो कैसा था? बिग था, लवली था, स्मॉल था? तो वो एक लवली गार्डन था। तो आपको टिक करना है लवली को। नेक्स्ट है let's talk, describe some of sound you hear at night. कुछ ऐसे साउंड जो कि आप रात में सुनते हैं, आपको यहाँ पर डिस्क्राइब करना है। During night strange sounds of owls call. रात के समय अजीब आवाज़ें आती हैं, जैसे उल्लू के बोलने की आवाज़ होती है, ब्लोइंग विंड्स, हवा के चलने की आवाज़ होती है, and night watchman's whistle and are heard. और जो वॉचमैन होता है उसकी भी जो सीटी होती है उसकी आवाज़ भी रात को हमको सुनाई देती है। इसके अलावा जो आवाज़ हमको रात को सुनाई दे सकती है वो हो, हो सकती है डॉग बार्किंग की आवाज़, क्योंकि कुत्ते भौंकने की आवाज़ भी रात को बहुत ज़्यादा सुनाई दे सकती है, वो भी आप यहाँ पर लिख सकते हैं। नेक्स्ट है imagine you are Alice and your partner is a rabbit. अब आपको इमेजिन करना है कि आप एलिस हैं और आपका पार्टनर एक रैबिट है। What would you do? तो आप क्या करोगे? If I were Alice and my partner were a rabbit, अगर मैं एलिस हूँ और मेरा पार्टनर एक रैबिट है, I would do exactly what Alice did. तो मैं भी वैसा ही करूँगा जैसा कि एलिस ने किया था। That is I would follow my partner to the wonderland. तो क्या करूँगा मैं? अपने पार्टनर को वंडरलैंड में फॉलो करूँगा और उसको फॉलो करते हुए मैं भी वंडरलैंड पहुँच जाऊँगा। What do you think Alice saw in garden? आपको क्या लगता है कि गार्डन में एलिस ने क्या देखा होगा? Alice saw a lovely garden with a beautiful fountain in it. तो जो एलिस थी उसने जो प्यारा सा गार्डन देखा था उसमें उसने एक प्यारा सा फाउंटेन देखा था।
नेक्स्ट है how could Alice have got into the garden. जो एलिस थी वो गार्डन में कैसे पहुंच गई थी? Alice got into, uh, into the garden using the golden key that was kept on the table. Alice ने जो गोल्डन की उसको मिली थी टेबल पर रखी हुई, उसका इस्तेमाल किया और उस की का इस्तेमाल कर कर एलिस गार्डन तक पहुंच गई थी। नेक्स्ट है find one word from the story that means. अब आपको स्टोरी में से कुछ शब्द फाइंड करने हैं। को-, कैसे शब्द आपको फाइंड करने हैं? जैसे यहाँ पर जो शब्द दिए गए हैं उनके लिए जो स्टोरी में शब्द इस्तेमाल किए गए हैं वो आपको यहाँ पे फाइंड करना है। जैसे टू वॉक फास्ट, जल्दी चलने के लिए कौन सा शब्द स्टोरी में इस्तेमाल किया गया है, वो है हरिड। हैप्पी के लिए जो शब्द इस्तेमाल किया गया है वो है डिलाइट। एट वंस के लिए इस्तेमाल किया गया है क्विकली। मूव फास्ट के लिए स्कैम्पर। टू थिंक के लिए wondered. To be seen nowhere के लिए डिसअपियर्ड। टू बी इंक्विसिटिव के लिए क्यूरियस। तो ये शब्द स्टोरी में इस्तेमाल किए गए हैं। Give another word for the ones given below with similar meaning and make sentence. अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको कुछ वर्ड्स दिए गए हैं जिनके लिए आपको दूसरा शब्द इस्तेमाल करना है, एक अपोजिट वर्ड इस्तेमाल करना है। Make sentence which of the opposite of this describing word and make sentences with them. और उसका अपोजिट वर्ड देते हुए आपको अपोजिट वर्ड का यूज़ करते हुए एक सेंटेंस भी यहाँ पर बनाना है। जैसे लवली, लवली का अपोजिट होगा टेरिबल। आप यहाँ पे सेंटेंस बना सकते हैं I had a terrible day in the school. Second है टॉकिंग, टॉकिंग का अपोजिट होगा साइलेंट, साइलेंट से आप बना सकते हैं। लिसनिंग, लिसनिंग से आप बना सकते, अ, अपोजिट होगा स्पीकिंग, आप यूज़ कर सकते हैं mother was speaking to the neighbour. See, see का अपोजिट होगा इग्नोर, सी का मतलब देखना, इग्नोर मतलब किसी चीज़ को नज़रअंदाज कर देना। आप सेंटेंस में यूज़ कर सकते हैं रैबिट इग्नोर्ड एलिस। सेंटर का अपोजिट होगा बॉर्डर, आप यूज़ कर सकते हैं सेंटेंस में इसको। Army man live at the border of our country. तो इस तरीके से आप इन शब्दों का अपोजिट वर्ड लिखते हुए सेंटेंस बना सकते हैं। नेक्स्ट है imagine you are going on a journey to the centre of the earth. अब आप इमेजिन कीजिए कि आप अर्थ के सेंटर की जर्नी पर जा रहे हैं। What do you think you will see. आपको क्या लगता है कि आपको वहाँ पर क्या दिखाई देगा? What would you feel, और आप वहाँ पर क्या फील करोगे। आपको अपना थोड़ा सा इमेजिनेशन इस्तेमाल करते हुए यहाँ पर कुछ लाइनें लिखनी है। जैसे आप लिख सकते हैं in the beginning I would see rocks, की शुरुआत में मुझको रॉक्स दिखाई देंगे, पत्थर दिखाई देंगे, dust, soil, water and mud. तो ये सब आपको बिगिनिंग में दिखाई देगा। उसके बाद आप क्या देख पाएंगे?
लिटिल डीपर, थोड़ा और गहराई में जाने के बाद I would see solid rocks, तो वहाँ पर आपको सॉलिड रॉक्स और मतलब सख्त चट्टानें मिलेंगी। At the centre of the earth I would see red hot core which will have thousands degree of temperature. और अर्थ के कोर में आपको क्या दिखाई देगा, उसका जो कोर है वो बहुत ज़्यादा हॉट है, एकदम रेड आपको दिखाई देगा, जिसका टेम्परेचर थाउजेंड्स डिग्री में आपको मिलेगा। तो ये सब बातें आप यहाँ पर लिख सकते हैं। नेक्स्ट है Alice follows the strange rabbit because she want to know, because she wants to know a number of things. Rearrange the words to make the questions that Alice has in her mind and put a question mark. अब आपको क्या करना है कि जैसे एलिस ने स्ट्रेंज रैबिट को फॉलो किया था क्योंकि वो उसके बारे में कुछ चीज़ें जानना चाहती थी, आपको यहाँ पर जो वर्ड्स दिए गए हैं उनको रीअरेंज करना है ताकि एक क्वेश्चन बन सके और आपको वहाँ पे क्वेश्चन मार्क भी लगाना है। जैसे सबसे सबसे पहले आपको वर्ड्स दिए गए हैं टॉक, रैबिट, आ, हाउ कैन, तो आप इसको कैसे एक क्वेश्चन बना सकते हैं। How can a rabbit talk, एक रैबिट बातें कैसे कर सकता है। सेकंड है गोइंग ही इज़ वेयर, तो आप इस्तेमाल कर सकते हैं वेयर इज़ ही गोइंग, वो कहाँ जा रहा है। Read he can time the, can he read the time, क्या वो टाइम देख सकता है। Hurry is in a why he, तो इसका आप बना सकते हैं why is he he in a hurry, वो जल्दी में क्यों है। और इसी के साथ में ये हमारा चैप्टर कंप्लीट होता है। आई होप आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। ओके बच्चों, बाय।